जहें हैं दोस्तों केरेंट प्रण में आप से स्विगा स्वाग एते हैं दोस्तों लुशेंट जीके का पार टू लेकर आगए आप लोगों के लिए सामाने ग्यान का पार टू है यह तो दोस्त इस वीडियो के अंदर आपको डेली टो फिफ्टी क्यूशन प्रवाइड करा वाली है और परत्रे क्यूशन का आश्र देने के लिए आपको पांच सेकिंड के समय मिलेगा उसके दोरान हम आपको यहां पर आश्र बताएंगे तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक और से जुरू करें और अगर आपको यहां पर पहली बार है तो सल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे साच में नौटिकेशन के लिए बैल आइकन को प्रेस करेंगे दोस्तों यह वीडियो आपको डेली सादेनों मुझे राज को प्रवाइट करा तिए तो दोस्तों इस वीडियो को डेली आटरन किजिए और अपने एक्जाम के तैयारी को आगे बताएंगे आप लोग अकबर का जनम कब हुआ था तो कब हुआ था दोस्तों चैले देखिए सही आंस होगा अकबर का जनम हुआ था 15 अक्टूबर 1542 को apply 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 कि मगल शासको में अनपद सासक कौन था तो दोस्तों अकबर था याद है चलीए नेक्स्ट क्यूशन करते हैं दोस्तों जल्दी सजली वीडियो को लाइक ओर शेयर कर देंगा आपलो नेक्स्क्यूशन आपके लिए भारती राष्टिये कॉंगरिस के पर्थम मुश्लिम अध्यक्स कौन थे? भारती राष्टिये कॉंगरिस के पहले मुश्लिम अध्यक्स कौन थे? तो दोस्तो कौन थे? बदरुदिन तैयब जी. उप्शन C आपका बदरुदिन तैयब जी यह लोस नमको चंद्रकुप दिरीते के द्वारा बनवाया गया था। स्विदान के भागनों में किसका वर्नन है। किसका है दोस्तो पंचायत का आपका पंचायत यहां पर रहा ही तैक होगा। दोस्तों बताएगे का सबसे पहले पंचायत अधिनियम काहा पर लागू किया गया? तो दोस्तों सबसे पहले पंचायत राज अधिनियम सबसे पहले राजस्तान के नागोर जिले में लागू किया गया? यह आप लोग यह दखेंगे Next question है सवतंतर भारत की पहली ओद्योगी किनिती की गोशना कब की गई तो दोस्तों कब की गई थी? राय टन्सों यापर, 1948 में, option D, 1947 आपका राय टन्सों गई अपर, next question, सबसे अधिक विशयली मचली कौन सी है, इनमें से सबसे अधिक विशयली मचली कौन सी है, कौन सी ही दोस्तों, राय टन्सों गई अपर, option C, स्टोन भी सबसे अधिक विश्याली में बचली होती है नेश्च देखेगा नेपोलिन के पीता का नाम क्या था नेपोलिन के पीता का नाम क्या था क्या नाम था कार्लो बोनापार्ट उप्शन D कार्लो बोनापार्ट आपका राइट एंस हो गया पर नेक्स देखेगा उससे पहले गरणर जनल का नाम बताईए जिन पर महाब्योग चलाएगा तो दोस्तों कौन था वारिन हिस्टिक्स उप्शन ए आपका राइट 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 नागलेन्ट राज्य हैं, जूम केती के लिए परचली ताजा यार रखेंगे, next question, करनाडा का राष्ट्य खेल क्या है, बताएगे आप लोग, करनाडा का राष्ट्य खेल क्या है, क्या है दोस्तों, आई से होकी, option B, आई से होकी, करनाड़ा देश का राष्टि खेले याद रखिए next question दोला वीरा भारत के किस राजे में है किस में दोसो गुजरात राजे में option A गुजरात राजे राइत अनसुगैं next देखिएगा अशोक चकर पाने वाली पर्थम महिला कोन है अशोक चकरे पाने वाली पहली महिला कोन है कोन है दोसो निर्जा भहनोत option B निर्जा भहनोत आपका राइत अनसुगैं next देखिएगा ब्रामनों पर जजिया कर लगाने वाला पहला मुशलिम सार से कोन था ब्रामनों पर जजिया कर लगाने वाला पहला मुश्लिम सार से कौन था? कौन था दोस्तो? फिरोज सा तुगलग था Option B फिरोज सा तुगलग आपका राइट अनसर होगा Next देखे का जंडा समीति के अद्धेक से कौन थे? बताएंगे आप लोग जंडा समीति के अद्धेक से कौन थे? फिरोज सा तुगलग थे? जे भी करिपलानी Option B आपका राइट अनसर होगा थे? जंडा समीति के अद्धेक से जे भी करिपलानी याद अखेंगे Next question भारती राष्टी कॉंगरिश के पहले अद्धेक से कौन थे? बताएंगे आप लोग पैगंबर किसे कहा जाते हैं आधुनिक राष्टवाद का पैगंबर किसको कहा जाते हैं किसको कहा जाते हैं तो दोस्तो राइट अनसर होजे गया पर आधुनिक राष्टवाद का पैगंबर अरवीन दे गोश को कहा जाते हैं Option B आरवीन दे गोस आपका राइट अन्स हो गया है पर नेक्स ने बीरबल का वास्त्विक नाम क्या था बीरबल का वास्त्विक नाम क्या था क्या था तोस्तों महिस्तास ओप्शन से ही महिस्तास आपका राइट अन्स हो गया है पर नेक्स देखेगा स्विधान संसोधन की परक प्रिकर्य हैं कहां से लई गई है तो का सी लिग hottest हुआ चले देखी का दleich की दकषिन आफरीका की स्विधान से स्विधान से दातोन की प्रिकर्या दकषीन आफरीका के स्विधान से लिगई है यहाँ रकींगे option D आपका right answer होगा next दिकि Everest पर चड़ने वाली पर्थम नेत्रहिन मेला कौन थी Everest पर चड़ने वाली पहली नेत्रहिन मेला कौन थी कौन थी दोस्तो A निक बिन मेमर पहली नेत्रहिन मेला थी Everest पर चड़ने वाली option A right answer होगा next दिकिगा भारत में पहली बार जनगर्णा कम हुई दोस्तो अपना एक लाइक इस वीडियो को दीजिएगा एक शेयर दीजिएगा ताकि ये नए बचों तक जुड़े इस वीडियो और वो भी अपने एकजाम की त्यारी को यह आपर जुर कर बढ़ाशके तो जल्दी जली वीडियो को लाइक औ और शेयर करेंगे तो देखिए भारत में पहली बार जनगर्णा कब हुई तो दोस्तो कब हुई थी 1872 में ओप्शन C आपका राइट अंसुग है पर नेक्स क्यूशन पर्तम फेक्ट्री अधिनियम किसके सासन काल में पारित हुआ था पर्तम फेक्ट्री अधिनियम किसके स सासन काल में पारित हुआ था नेक्स देखिगा राजसभा की पहली बैठक कब हुई थी राजसभा की पहली बैठक कब हुई थी दोस्तो कब हुई थी तो 13 मई 1952 में राजसभा की पहली बैठक हुई थी औप्शन A आपका राइट अंसुग है पर नेक्स देखिगा पर्व परवत चोटी केटू की उंचाई कितनी है? कितनी है दोस्तों? 8611 मिट्रे परवत चोटी केटू की उंचाई Option C आपका राइट अंसो हो गया पर Next है वशा को पचाने वाला इंजाइम कौन सा होता है? कौन सा होता है? लाइपेज एंजाइम होता है वशा को पचाने वाला Option D आपका लाइपेज एंजाइम राइट अन्सर होगा Next Question परतेग जवार के बीच कितने समय का अंतर होता है परतेग जवार के बीच में कितने समय का अंतर होता है कितने समय का होता है 12 गंटे 26 मिनिट का Option C, आपका right answer हो गया पर. Next दिकी का, अशो के लेखो को सबसे पहले कब पढ़ा गया? अशो के लेखो को सबसे पहले कब और किसके दुवारा पढ़ा गया? तो दोस्तों किसके दुवारा? James Princip के दुवारा 1837 में. याद देखना, अशो के लेखो को सबसे पहले 1837 में James Princip के दुवारा पढ़ा गया था. Option B, आपका right answer होगा. Next दिकी का, हिमाउती, किस नदी की साहिक नदी है? हिमाउती, किस नदी की साहिक नदी है? तो दोस्तों किसके है? next दिकी का चंदर परभाः राष्टिayan वन्य पराणी अभ्यारा किस राज़ी में है? ये उत्तर परदिश में. Option B, आपका उत्तर मदेश right answer होगा. Next दिकी का, जैमिती का जैनक किसे कहा जाते है? जैमिती का जैनक किसको कहा जाते है? किसको कहा जाते है? you killed को option a you killed आपका right answer नेक्स ने किया था पोलियो टीके का आविस्कार किसी ने किया था किसी ने किया था तो दोस्त जॉन साल्क ने option c आपका जॉन साल्क यहां पर right answer होगा next है मानसरी में oxygen की पर्तिसयत मात्रा क्या होती है मानसरी में oxygen की पर्तिसयत मात्रा क्या होती है तो 65% option D आपका right answer 간per next है किया था वाहिए पर्वत किस देस में थीथे ए वाहिए पर्वत किस देस में स्तिधन तूस्त किस winning USA में option A USA था और ज रहें आपका सही Turn अफ़यर से नेधी पर रहें नर्मदा नदी पर. उपशन C. नरमदा नदी आपका राइ्ट रह रश्चे मशेल के भारते आपके अपर. भारतियय मोश्टन विज्ञान विभा की स्थापना कब हुई थी? कब हुच थी? 1800 पिचेतर में Option B, आपका Right अंच एंपर Next नेक्यों का दिल्ली सल्तिनत की स्तापना किसके दुवारा की गई थी? दिल्ली सल्तिनत की स्तापना किसके दुवारा की गई थी? पताएंगे तो दोस्तो राइ अंच एंपर कुटबुदिन एबग के दवारा Option A कुटबुदिन एबग आपका राइट अन्सों गयाँ पर Next देखीगा Nobel पुरुषकार प्रात करने वाले पर्थम भारती कौन थे Nobel पुरुषकार पाने वाले पहले भारती कौन थे तो दोसो कौन थे रविंदर ना टेगोर थे Option B आपका राइट अन्सों गयाँ पर Next देखीगा सिक्किम राजे को पूर्ण राजे का दरजा किस स्विधान संसोदन के तहत मिला दोसो किसके बिलकुल देखी दोसो राइट अन्सों गयाँ पर Option A सिक्किम राजे को परमाण संनेटर किस राजे में है रावट भठा परमान सेंतर किस राजे में दोस्तो किसमें राजस्ðान में Option D राजस्थान आपका राइट अन्सों गयाँ पर next है कोलकाथा स्टोक एक excel की स्तापना कभ ही थी कोलकाता स्टोक एक्छेंज की सापना कभ हुई थी, कभ हुई थी दोस्तो, 1907 में, option B, 1907 आपका right अंसरो काईबर, next है, best bakery हत्या काण किस राजे में समझ देते है, best bakery हत्या काण का समझ किस राजे से, किस दोस्तो, right अंसरो काईबर, option A, गुजरात राजे से, next है कि का, हमारे राश्टी दोज की लंबाई और चोड़ाई का अनुपात क्या है राश्टी दोज की लंबाई और चोड़ाई का अनुपात क्या है क्या है तो चलिए देखी राई 300 पर तीन अनुपात दो लंबाई और चोड़ाई का अनुपात है option B आपका राई तम सवय पर तीन अनुपात दो याद रखेंगे next ने मानसरी में भोजन मुख्य ते कहां पच्छ दे तो दोस्तो पाच्छन के लिए जो मानसरी में वो मुख्य प्राणब होती मुख्य तो प्राणब होती है लेकिन आप बात धुरी पस्तिक आपर तो दोस्तो छोटी आतमे मुख्य प्राणब होकर पाच्छन के लिए चोटी आतमे संपन होती है यह आप लोग याद रखेंगे next देखेंगा सबसे नियूंतम तरंग दहद किस रंकी होती है तो दोस्तो किस की होती है चले देखी बैंगनी रंग की option D बैंगनी रंग आपका राइट अंसर हो गया पर next देखेगा विश्व का एक मातर हिंदू राष्टर कोन है विश्व का एक मातर हिंदू राष्टर कोन है तो दोस्तों कोन है नेपाल विश्व का एक मातर हिंदू राष्टर है option A, आपका Nepal right answer होगा, next ने किगा, अध्यादे से जारी करने का अधिकार किसके पास होता है, किसके पास है दोस्तों, के ओल राष्टपती और के ओल आजपाल, डोनों के पास होता है, option C, A, और B, डोनों आपका right answer होगा, next ने, जंतर मंतर का निर्मान किसने करवाया, जंतर मंतर का निर्मान किसके दोवारा किया गया, तो दोस्तों किसने किया, right answer होगा, जैसिंग, option B, जैसिंग आपका सही होगा, जैसिंग के दोवारा जंतर मंतर का निर्मान किया गया, next ने क कि राजियु गांदी खेल रतन पुरुषकार के पर्तम विजयता कोन है तो दोस्तों कोन है विश्वनात आनद है उप्शन सी आपका राइटन सुगया पर नेश्ट की का बंगाल का बाग किसे कहा जाते हैं बंगाल का बाग किसे कहा जाते हैं किसे कहा जाते हैं आशुतोस को बंगाल का बाग का आज़ तया रखेंगे और आज का लास्ट क्यूशन दोस्तों CISF अकादमी किस राज़े में CISF अकादमी किस राज़े में तो दोस्तों किस में राइट अंसो गया पर उप्शन भी आंधर परदेश में दोस्तों आपके लिए का दोस्तों अगर आपको वीडिव को लाइक और शेल करें करेंगा आज की वीडियो आपको कैसी लगी तो दोस्तों मिलते नक्स्ट वीडियो में तब तक घूर भाई तक और जे भारत बने मातर हम